हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने मोटिवेशनल। आशा करता हूँ कि ये भी वीडियो हमारे अदर motivational videos की तरह बहुत ही कारगर साबित होने वाली है। तो चलिए अपना ये मोटिवेशनल डिस्कशन स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट के साथ, जिस देख सकते हैं कि लिखा हुआ एक ENGLISH का VERB BANO। वर्ब यानी क्रिया। देखिए वर्ब अकेला वाक्य बना सकता है, लेकिन बिना वर्ब के कोई वाक्य नहीं बनाई जा सकती है। ऐसा इसलिए होता है कि वर्ब हमेशा काम करते रहता है और वक्त के साथ बदलते रहता है, इसलिए वर्ब को वाक्य की आत्मा कहा जाता है। तो दोस्तों मेरा ये सजेशन है कि आप हमेशा काम करते रहिए और वक्त के साथ बदलते रहिए, क्योंकि आपको ये भी पता होगा कि जो वक्त के साथ नहीं बदलते हैं उन्हें प्रकृति रिजेक्ट कर देती है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं डायनासोर। डायनासोर वक्त के साथ नहीं बदला, प्रकृति उन्हें रिजेक्ट कर दी। लेकिन जो जिराफ है वो प्रकृति रिजेक्ट नहीं की, क्योंकि यह वक्त के साथ बदल गया। तो आपको वक्त के साथ बदलना है और हमेशा काम करना है, ये हमें वर्ब सिखाता है। अब सेकेंड पॉइंट पे आते हैं, दूसरा पॉइंट वर्क इज वर्क यानी कार्य, W equal to F into D यानी कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन। कोई भी कार्य करने के लिए हमें बल लगाना होता है और बल की ही दिशा में जब विस्थापन होता है तो कार्य होता है। मतलब कि आप बल लगाते रहिए, अगर उसमें विस्थापन नहीं होगा, उसमें कोई भी मतलब डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, तब तक वो कार्य नहीं होगा। उसी तरह सफलता बराबर मेहनत गुणे परिवर्तन। सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ परिवर्तन की आवश्यकता होती है। यानी कि अगर आप मेहनत करते रहिए, अगर आप में परिवर्तन नहीं आया तो आप सफल नहीं हो सकते हैं। तो आप अपने इम्प्रूवमेंट पर भी ध्यान दीजिए, बस हार्ड वर्किंग ही मत कीजिए, आपने कितना इम्प्रूव किया, आप में क्या बदलाव आया, इस पर भी नोटिस कीजिए, इस पर भी ध्यान दीजिए। अब आते हैं थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट कहता है कि टाइप ऑफ मैड पर्सन। अब इसको थोड़ा डीप में हम समझते हैं कि टाइप ऑफ मैड पर्सन मतलब कि पागल आदमियों की प्रकार कितने होते हैं। देखिए हमारे हिसाब से दुनिया में दो तरह के पागल होते हैं। एक पागल वे होते हैं जिनके पास कोई टारगेट नहीं होता है और वो सभी काम करते हैं, कभी नाचेंगे, कभी गाएंगे, कभी खेलेंगे, कभी कूदेंगे, ऐसे पागल रोड पे इधर उधर घूमते रहते हैं। लेकिन दूसरे पागल जो जिनके पास एक टारगेट होता है और वो बस एक ही काम को करते हैं, अगर नाचेंगे तो बस नाचेंगे, गाएंगे तो केवल गाएंगे, ऐसे पागलों के पीछे पूरी दुनिया घूमती है। और हम एक तरह से कह सकते हैं कि ए पी जे अब्दुल कलाम भी ऐसे ही पागल थे जिनके पीछे पूरी दुनिया घूमती थी, बस वो एक ही काम करते हैं। तो दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि आप अगर कोई भी लक्ष्य को पाना चाहते हैं, वास्तव में सक्सेस होना चाहते हैं, तो आपको पागल होना पड़ेगा, जब तक कि दुनिया ना कह दे कि अरे ये तो अपने लक्ष्य के लिए पागल हो गया है। तो दोस्तों अब आते हैं फोर्थ पॉइंट पे, सनराइजिंग। जब भी आप डिमोटिवेट हो जाएं, जब भी आपके अंदर निकार-, नकारात्मक विचार आए, तो सबसे पहले उगते हुए सूरज को देख लीजिए, जो हमें क्या संदेश देता है वे मैं आपको बता रहा हूँ। उगता हुआ सूरज हमेशा ऊपर उठने का संदेश देता है, निरंतर संघर्ष करने का संदेश देता रहता है। तो उगता हुआ सूरज बनने का प्रयत्न कीजिए। और आते हैं फिफ्थ पॉइंट पे। फिफ्थ पॉइंट एक है मोटिवेशनल शेयर।
अब आपके सामने मोटिवेशनल शेयर रखते हैं कि राह संघर्ष की जो चलता है वही दुनिया को बदलता है, रातों से जिसने जंग जीती वही सूरज बन के निकलता है। तो बातों को ध्यान में रखिएगा, अपने आप को खुद को motivate कीजिएगा और हमारे पुरानी वीडियोस को भी देखते रहिएगा ताकि आपके अंदर एक न्यू एनर्जी डेवलप हो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इसको एक भी परसेंट आपके लिए कारगर हुआ हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।